नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन nifty और banknifty में किस तरीके का प्राइस मोमेंटम हो सकता है, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। और आज आपको मैंने जो ये फ्री वाले Telegram Channel में banknifty का बाय का सिग्नल दिया था, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। जब आप इस लॉजिक को समझ जाओगे तो आप खुद एनालिसिस करना सीख जाओगे और आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप एनालिसिस के प्रोसेस को। तो यहाँ पे मैंने आपके सामने banknifty का वन आवर का स्पॉट का चार्ट ओपन किया हुआ है। कल के वीडियो में मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ था, मार्केट ने बहुत ही बढ़िया अपसाइड का मोमेंटम दिखाया हुआ है। जब भी लगातार इतने सारे कैंडल बाइंग के दिखाते हैं, उसके बाद आइदर मार्केट में रेंज बाउंड का मोमेंटम आता है या फिर एक प्रॉफिट बुकिंग का मोमेंटम आता है। उसी तरीके से मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दिखाया और उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आ गया और मार्केट नीचे चला गया। प्राइस एक्शन का बेसिक और फंडामेंटल स्ट्रक्चर हमें बताता है कि ये जो रिट्रेसमेंट के फेजेस होते हैं, इस रिट्रेसमेंट के फेजेस में आपको कौन से पॉइंट के ऊपर फोकस करना है, यहाँ पे किस तरीके का वॉल्यूम बन रहा है या फिर ओपन इंटरेस्ट बन रहा है, इसके ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। तब जाके आपको समझ में आएगा कि कौन से लेवल के ऊपर आके मार्केट रुक सकता है और यहाँ से रिवर्स हो सकता है। यहाँ पे आप फिबोनाची का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन सबसे बेस्ट जो तरीका रहता है उसमें आपको क्या करना पड़ता है, प्रीवियस चार्ट के ऊपर आपको देखना पड़ता है सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे बने हुए हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखते हो तो आपको क्लियर कट दिखाई देगा, ऊपर की साइड की तरफ ये 35,340 का जो लेवल है वो एज ए रेजिस्टेंस लेवल करके मैंने मार्क किया हुआ है। अभी इसके पीछे का लॉजिक समझ लीजिए। जब आप लॉजिक समझोगे तभी जाके आप LIVE MARKET में इसको एनालाइज करोगे। यहाँ पे पहली बार मार्केट ने रेजिस्टेंस ले लिया, यहाँ पे दूसरी बार रेजिस्टेंस ले लिया, यहाँ पे तीसरी बार रेजिस्टेंस ले लिया और यहाँ पे चौथी बार रेजिस्टेंस ले लिया। तो प्राइस एक्शन का एक सिंपल और बेसिक रूल ये कहता है, जब भी मार्केट एक लेवल के ऊपर मल्टीपल बार आके रेजिस्टेंस लेता है तो उस ओ लेवल को वो वीक करता है। तो कल के दिन अगर इस लेवल को मार्केट ब्रेक करेगा तो यहाँ पे बहुत बढ़िया अपसाइड का मोमेंटम आपको दिखाई दे सकता है। अगर नीचे की साइड में देखेंगे हम लोग तो नीचे की साइड में आपको इमीडिएट कोई भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल नहीं मिल रहा है। जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल यहाँ पे हमें मिल रहा है वो बहुत ही नीचे का मिल रहा है, मतलब 34,127 का हमें स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल मिल रहा है।
अभी मार्केट जो चल रहा है ये चौंतीस हज़ार सात सौ सत्तर के करीब चल रहा है। तो कल के दिन पहले हमें वेट करना पड़ेगा कि मार्केट कहाँ पे ओपन हो रहा है। अगर बहुत ही गैप डाउन या गैप अप ओपनिंग होता है तो हमें वेट करना पड़ेगा। अगर इस रेजिस्टेंस लेवल के करीब आता है मार्केट और यहाँ पे ब्रेकआउट देता है तो आपको बहुत बढ़िया मोमेंटम कैच करने को मिल सकता है। अभी थोड़ा ऑप्शन चेन के हिसाब से समझ लेते हैं कि किस तरीके का banknifty में ओपन इंटरेस्ट डेवलप हो चुका है। यहाँ पे ऑप्शन चेन का हम लोग जो एनालिसिस करेंगे, ये banknifty का ऑप्शन चेन मैंने आपको लगाया हुआ है करंट एक्सपायरी का। यहाँ पे हम लोग कॉल की साइड के ऊपर रेजिस्टेंस देखते हैं और पुट की साइड के ऊपर सपोर्ट देखते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पैंतीस हज़ार का जो लेवल है बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा यहाँ पे बन चुका है। यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है कॉल की साइड की तरफ जो एज ए रेजिस्टेंस एक्ट होगा, और हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना है पुट साइड की तरफ जो एज ए सपोर्ट करके एक्ट होगा। तो आज का अगर क्लोजिंग पैंतीस हज़ार के नीचे देता है तो डाउन साइड में हमें मोमेंटम दिखाई दे सकता है, जिसकी पॉसिबिलिटी अभी ज़्यादा लग रही है। उसके पीछे का रीज़न क्या है, जो भी लोगों को ऑप्शन चेन रीड करना नहीं आता, एकदम सिंपल तरीके से आपको बताता हूँ किस तरीके से आप ऑप्शन चेन को रीड कर सकते हो। यहाँ पे आपको क्या करना है, सिर्फ ये ओपन इंटरेस्ट के ऊपर आपको फोकस करना है। आपको देखना है कि कॉल की साइड की तरफ ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट बना है या पुट की साइड की तरफ ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। अगर मान लो कॉल की साइड की तरफ ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट आपको दिखाई देता है तो इसका मतलब यह है कि मार्केट में रेजिस्टेंस जो रहेगा वो रेजिस्टेंस स्ट्रांग रहेगा, मतलब मार्केट को ऊपर जाने में दिक्कत रहेगी। बस इतना सिंपल कंक्लूजन उसका निकलता है। अगर मार्केट में सपोर्ट अभी यहाँ पे नहीं है, लेकिन फॉर एग्जांपल के लिए आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बताता हूँ, यहाँ पे अगर ओपन इंटरेस्ट का डेटा ज़्यादा रहता है तो सपोर्ट का लेवल स्ट्रांग बन जाता है, इसका मतलब मार्केट में बाउंस बैक आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा बनती है। अभी मैं आपको एक ट्रेड के साथ एग्जाम्पल के साथ दिखाऊंगा तो आपका अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ये जो अपना टेलीग्राम का चैनल है जहाँ पे मैं फ्री के इंट्राडे के सिग्नल्स देता हूँ, यहाँ पे मैंने दो बजकर आठ मिनट पर आपको banknifty में बाय करने के लिए बोला था, जिसमें हमें अच्छा खासा प्रॉफिट भी हुआ। तो इसके पीछे का थोड़ा सा आप लॉजिक अगर आप समझ लोगे तो आपको एनालिसिस करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए, ये जो मैंने है दो बजकर दस मिनट का ऑप्शन चेन का स्क्रीनशॉट आपके सामने लगाया हुआ है। तो आपको यहाँ पे कुछ बातों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। ऑप्शन चेन में हम लोग क्या करते हैं, कॉल की साइड के ऊपर रेजिस्टेंस, पुट की साइड के ऊपर सपोर्ट देखते हैं। यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि मार्केट में जो है यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल बन चुका था और इस सपोर्ट लेवल के नीचे मार्केट आ रहा था। तो सपोर्ट लेवल के नीचे आने के बाद अगर यहाँ से लोग निकलते हैं मेरे शब्दों को दोबारा सुन लीजिए। अगर सपोर्ट लेवल के नीचे मार्केट आता है और यहाँ से राइटर जो है वो राइटर एग्जिट हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि मार्केट नीचे का मोमेंटम कंटिन्यू दिखाएगा। अगर यहाँ पे ट्रैप हुए हुए पुट राइटर निकलते नहीं है तो इसका मतलब होता है मार्केट बाउंस बैक करके ऊपर जाएगा। बस इतना सिंपल लॉजिक मैंने यूज़ किया था और वो बाय का सिग्नल दिया था जिसमें हमें अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो गया। अगर आपको ये पूरा ऑप्शन चेन सीखना है इन डिटेल में तो मेरे फ्री वाले कोर्स में मैं सिखा देता हूँ, जिसका सब डिटेल्स मैंने Telegram Channel पे दिया हुआ है और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। तो अभी देख लेते हैं कि nifty में किस तरीके का मोमेंटम बन रहा है और हमें कौन सा रणनीति बना के काम करना चाहिए। तो nifty में ऊपर की साइड में अगर हम लोग देखते हैं तो ये 15,890 का जो लेवल है वो आपके लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी मार्केट ने बड़ा रेजिस्टेंस लेके एक बड़ा फॉल आपको यहाँ पे दिखाई देगा। सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पे दिखाई दिया था। तो ये लेवल को कल के दिन अगर market with the increase in volume निकलता है तो ये आपको अपसाइड का बड़ा मोमेंटम दिखाई दे सकता है। और अगर नीचे की साइड में देखेंगे तो यहाँ पे मल्टीपल बार मार्केट ने इस लेवल को टेस्ट किया हुआ है, तो ये level as a support level act होने की पॉसिबिलिटी है। आज का अगर आप दिन का देखोगे तो एग्जैक्टली उसी लेवल पे आके मार्केट अभी बाउंस बैक दिखा रहा है। तो ये 15,760 का जो लेवल है ये कल के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल रहेगा। इसको अगर मार्केट ब्रेक करता है तो नीचे की तरफ आपको मोमेंटम दिखाई दे सकता है। अभी देख लेते हैं ऑप्शन चेन में हमें क्या बता रहा है। तो ये आपके सामने nifty का मैं आपका ऑप्शन चेन लगाया हुआ हूँ करंट एक्सपायरी का। तो यहाँ पे ऑप्शन चेन में हम लोगों को दिखाई देगा कि कॉल की साइड के ऊपर जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है एज कंपेयर टू पुट की साइड की तरफ से। तो इसका कंक्लूजन क्या निकलता है? इसका कंक्लूजन निकलता है कि रेजिस्टेंस जो है वो रेजिस्टेंस स्ट्रांग होते जा रहा है। रेजिस्टेंस स्ट्रांग होते जा रहा है, इसका मतलब क्या होता है कि मार्केट को ऊपर जाने में दिक्कत आ सकती है। तो इस केस में हमें क्या करना पड़ता है? इस केस में पहला तो हम लोग सेल का पोजीशन ले सकते हैं जब कौन सा भी सपोर्ट का लेवल जो है वो ब्रेकआउट होता है डाउन साइड की तरफ तो, या फिर दूसरा सेल का पोजीशन हम लोग कब ले सकते हैं, जब भी मार्केट रेजिस्टेंस की तरफ आता है तो रेजिस्टेंस में यहाँ पे जो रिवर्सल मिलेगा उस रिवर्सल के ऊपर आप सेल का पोजीशन ले सकते हो। यहाँ पे आपको क्या देखना पड़ेगा कि कितने लोग ट्रैप हो रहे हैं और उस ट्रैप हुए लोगों के हिसाब से आपको पता चल सकता है कि मार्केट कितना नीचे आ सकता है।
जैसे कि यहाँ पे price action के हिसाब से मैंने कल के दिन आपको बता दिया था कि मार्केट कभी भी वन साइडेड मोमेंटम नहीं दिखाता। अगर आपको कंटिन्यूअस चार पांच ग्रीन कैंडल दिख जाते हैं तो समझ लेना उसके बाद मार्केट या तो कंसोलिडेशन की फेज में जाएगा या फिर मार्केट में रिवर्सल आएगा। अभी यहाँ पे कंटिन्यूसली डाउन साइड का मोमेंटम मार्केट यहाँ पे दिखा रहा था, तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ये है कि मार्केट थोड़ा कंसोलिडेट करेगा और फिर अगर डाउन साइड की तरफ ब्रेकडाउन देता है तो आपको बढ़िया मोमेंटम यहाँ पे दिखाई दे सकता है कि बीच में कहीं पे आपको रुकने के लिए सपोर्ट का लेवल नहीं है। तो इस पॉइंट को आपको नोट डाउन करना पड़ेगा और जब इस तरीके का सिनेरियो मार्केट में बनेगा तो उस सिनेरियो पे आप ट्रेड कीजिए, वहाँ पे आपका प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहेगा। जनरली लोग गलती क्या करते हैं, उनका फोकस जो रहता है वो फोकस सिर्फ और सिर्फ सक्सेस रेट के ऊपर या फिर ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के एक्यूरेसी के ऊपर रहता है। लेकिन उसके साथ साथ अगर आप रिस्क रिवॉर्ड रेशो के ऊपर फोकस करते हो और दोनों का एक बढ़िया कॉम्बिनेशन अगर आपको मिलता है तो आप बहुत बढ़िया तरीके से एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। तो आशा है कि इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो आपको हेल्प करेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, इस वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो को लाइक करने के बाद अपने Telegram Channel को सब्सक्राइब कीजिए, जहां पे मैं फ्री के इंट्राडे के सिग्नल्स देता हूं। इसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डाला हुआ है। और अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.